आपके सामने दो वर्ड्स हैं, Imperious एंड Imperial. Imperious और Imperial में क्या डिफरेंस हो सकता है? दोनों का संबंध, अ, शाही परिवार से ही है थोड़ा-थोड़ा। Imperial का सीधा संबंध है किसी किंगडम से, किसी राजमहल से, रिलेटिंग टू एन एम्पायर और to the person who rules it. मतलब इसको हिंदी में अगर कहा जाए तो शाही बोला जाता है, राजघराने से संबंधित, उसको Imperial कहा जाता है। याद करने के लिए एक लिकर आती है, आईबी शॉर्ट में उसको कहते हैं, और उसका पूरा नाम है Imperial ब्लू। जानते होंगे आप ये, आप लोग, I don't know कि ये विस्की है या रम है, लेकिन लिकर है इतना मैं जानता हूँ। अब Imperial ब्लू समझने के लिए आप समझिए कि दारू शराब अब तो नहीं कह सकते, लेकिन पहले के समय में शराब बड़े लोगों के शौक हुए करते थे। शराब छोटे व्यक्ति का नहीं शौक था, था शराब बड़े लोगों का शौक था। तो Imperial होने का मतलब यही है कि आप बड़े घराने से हैं, शाही परिवार से हैं, खर्चे आपके पास हैं, शौक है आपके बहुत ज़्यादा। The imperial family of the Great Britain, Britain की जो Imperial फैमिली है, महारानी विक्टोरिया, एलिजाबेथ, इन लोगों की। Then comes imperious, ये एक नेगेटिव वर्ड है। Imperious होने का मतलब होता है बॉसी नेचर का होना। बॉसी नेचर का होने का, का मतलब है कि आप बॉस हैं, वो तो समझ में आता है, लेकिन आप सब पे चढ़े ही रहते हैं तो आप बॉसी नेचर के हैं। बॉसी नेचर के लोग वो होते हैं जो हर किसी को ऑर्डर्स देते रहते हैं कि ये करके लाओ, वो करके लाओ। तो Imperious होना यही दिखाता है कि आप मतलब you want everyone to obey you, you want all your desires to be fulfilled, you want all your instructions to be, uh, taken care of. तो ये Imperious होना है। जब आप अकड़ू हैं और थोड़ा सा मतलब बहुत, अ, दमनकारी टाइप के हैं और बहुत चढ़े रहते हैं दूसरों पर, giving orders and expecting to be obeyed in a way that seems to be too proud, इस तरीके से। The lady raised her hand in an imperious gesture. उस महिला ने अपना हाथ ऐसे दिखाया कि जैसे वो बॉस हो किसी की, जैसे कोई, अम, एक होता है ना कि आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए गए तो of course you require a waiter to attend you. एक तरीका होता है, सही तरीका होता है कि भैया ऐसे, भाई साहब सुनिए, एक होता है। एक तरीका होता है ए ए सुन रहे हो, यहाँ आओ, ए तुमसे कह रहा हूं, तुमसे। दिस इज व्हाट, ये Imperious नेचर में आता है। One should not practice all this rubbish, ये बेकार का काम है, इसको नहीं करना चाहिए। इवन आप, आप बहुत पैसे वाले हो फिर भी आपको बहुत हम्बल होना चाहिए सर। जितना आप डाउन टू अर्थ होंगे उतना ही लाइफ में ऊपर जाएंगे, नहीं भी जाएंगे तब भी ठीक है sir, life down to earth होना तो ज़रूरी ही है ना। तो Imperious होने का ये मतलब है।